Sunita, Maya, Neelam, Ruchi, Sarita, Riya Jamwal and Pushpa, सबको गुड इवनिंग। मेरी आवाज ठीक आ रही है सबको?
हाँ जी sir, good evening sir.
Okay, good evening, good evening, good evening Suresh. अभी तक कम लोग आए हैं, बाकी लोग नहीं आ रहे हैं क्या? कांता देवी गुड इवनिंग। चलिए बाकी लोग आते रहेंगे, हम अपनी क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए इससे पहले हमने जो भी चीजें देखी हैं, अपना जो काव्य वाला पोर्शन हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हमारा जो गद्य वाला भाग है ये रहता है। आप देखेंगे मैक्सिमम जितने भी हमारे एग्जाम रहते हैं वहां से लगभग थर्टी क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलते ही मिलते हैं जो बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन रहते हैं। चाहे आप कोई भी एग्जाम दीजिए, चाहे वो एलटी टेट हो गया, एलटी कमीशन हो, PGT commission हो, या फिर आपका कोई बाहर का एग्जाम हो, यूजीसी नेट का ही एग्जाम क्यों ना हो, उन सब में आपको हिंदी गद्य से रिलेटेड जो डायरेक्ट क्वेश्चन है वो यहाँ से सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। देखना आपका नाटक, कहानी, उपन्यास, निबंध, आलोचना, ये जो चार मुख्य जो बड़े विषय हैं यहाँ से। तो इसलिए यहाँ पर आपका काम भी ज्यादा बनता है और मेरा काम भी मतलब उतना ही जरूरी है कि आपको ये वो सारी चीजें बताऊं कि जो जो आपके जो मुख्य चीजें हैं, जो मुख्य प्रश्न हैं, आपको बस उनको ही ध्यान रखना है। अब देखिए बहुत सारे आपके उपन्यास हैं, बहुत सारी कहानियां हैं, बहुत सारे नाटक हैं, क्या वो सारे के सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं? नहीं पूछे जाते। आपको बिल्कुल वो उपन्यास, वो कहानियां, वो नाटक पूछे जाते हैं जिनका ज्यादा कोई आ, मतलब किसी विशेष विषय पर लिखी गई हो या फिर कोई बहुत ही प्रसिद्ध लेखक रहा हो, उसकी रचनाओं पर आपको ज्यादा फोकस करना है। वनस्पत आपको ऐसे कोई छिटपुट लेखक पढ़ने की जरूरत यहाँ पर नहीं रहती है। ठीक है, ये कोई आपका कोई अभी ऐसे कोई रिसर्च नहीं चली है कि आपको जो है एक नया टॉपिक वहां पर देखना है। आपको बिल्कुल वो पुराने जो भी आपके लेखक हैं देखना, उन्हीं को ज्यादा फोकस करना है। लेकिन आज का जो हमारा भी टॉपिक है ये hindi natak से हम शुरुआत करते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी ये माना कि हिंदी गद्य की शुरुआत अगर सही मायने में हम मानते हैं कहीं से, तो वो किससे मानी जाती है? नाटक से मानी जाती है। और उन्होंने एक कथन भी कहा, कहा था देखना कि बड़ी विलक्षण बात है कि हिंदी गद्य की शुरुआत जो किससे हुई थी, नाटक से हुई थी। आप देखेंगे जितनी भी हमारी गद्य विधाएं हैं, सबसे पहले नाटक विधा आई, फिर जो है अन्य अन्य विधाएं निकली, जैसे आपका वो निबंध हो गया, या फिर आपका उसके बाद कहानी, कहानी तो बहुत लेट आई द्विवेदी युग में जाके, लेकिन उससे पहले उपन्यास विधा जो है वो पनप चुकी थी। तो इस तरीके से यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि सबसे पहले नाटक विधा रही, तो इसलिए हम नाटकों के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे। लेकिन नाटक से भी आपको यहाँ पर ध्यान क्या रख लेना है देखना कि नाटक में भी सबसे पहली जो चीज आती है उसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि नाटक के जो सामान्य परिचय है, नाटक के संदर्भ में जो विद्वानों के मत हैं वो बड़े ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, उनके बारे में हम आज थोड़ा सा डिस्कस करने की यहाँ पर कोशिश करेंगे। तो चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए नाटक को आपको पहले तो ध्यान रख लेना है कि काव्य के जो आपके कितने भेद माने जाते हैं। देखिए जो हमने पहले ही डिस्कस कर लिए थे, पीछे वाली क्लास में कि जो हमारा नाटक आता है ये काव्य के अंतर्गत ही आता है। अब काव्य में हमने दो तरीके से पढ़ा था, एक आपका शैली के आधार पर और एक दूसरा आपका स्वरूप के आधार पर जो हमारे नाटक सॉरी जो काव्य रहता है, ठीक है। दूसरी चीज थी एक आपका दृश्य काव्य और एक आपका श्रव्य काव्य। लेकिन हम श्रव्य काव्य की बात कर रहे थे, उसमें देखना कि वो आपका शैलीगत होता है और आपका स्वरूपगत होता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं, देखिए कि आपका जो दृश्य काव्य है उसकी हम बात करते हैं, तो दृश्य काव्य में ही आपका क्या आता है, इसमें आपके दो भेद आते हैं, एक आता है आपका रूपक, एक आता है आपका उपरूपक, ठीक है। तो रूपक और उपरूपक जो हैं ये दृश्य काव्य के दो भेद हैं, दो आगे भाग हैं, और इन्हीं दो भागों में हम किसको मानते हैं देखना, हम जो है नाटक को अभी पढ़ने जा रहे हैं, तो रूपक के एक भेद में से, सॉरी रूपक के दस भेदों में से एक भेद जो है वो किसका माना जाता है, नाटक को माना जाता है। हम रूपक के भेदों के बारे में भी जानेंगे, लेकिन सबसे पहले अब हम नाटक के बारे में पढ़ रहे हैं, क्योंकि आज हम रूपक अब बहुत कम लोग कहते हैं देखना, अब जो है नाटक ही इस्तेमाल हम करते हैं। लेकिन नाटक जो है वो दृश्य काव्य का क्या माना जाता है, एक आ, मतलब भाग माना जाता है, जो आपका नाटक है, मतलब रूपक का एक भेद है ये, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है देखिए, नाटक शब्द जो है नट धातु से बना है, जिसका अर्थ होता है अभिनय करना, मतलब कोई भी चीज है जिसको हम अभिनीत करते हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेना है, जिसे हम अंग्रेजी में पाश्चात्य साहित्य में मतलब ड्रामा भी कहा जाता है, ठीक है। इस चीज को आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है, ठीक है। तो यही आपका देखना नाटक, मतलब सिंपल सी बात है, नट धातु से बना, क्या है इसका मतलब अभिनय करना या ड्रामा करना जिसको हम कहते हैं। अब बात आती है आगे देखिए कि पारंपरिक संदर्भ में नाटक जो है वो काव्य का ही एक रूप है, जो हमने पहले ही कह दिया, दृश्य काव्य। यहाँ पर दृश्य की वर्तनी थोड़ी सी खराब हो गई है, इसको ठीक कर लीजिएगा। यहाँ पर शलगम वाला आपका क्या लग जाएगा, श लग जाएगा, लेकिन यहाँ पर षटकोण वाला लग गया है, इसको ठीक कर लीजिएगा, दृश्य काव्य, ठीक है। जो रचना श्रवण द्वारा ही नहीं अपितु दृष्टि द्वारा भी दर्शकों के हृदय में रसानुभूति कराती है, उसे नाटक या दृश्य काव्य कहते हैं। अब आप ये तो सब जानते हैं, आप नाटक क्या होता है, दृश्य काव्य क्या होता है, श्रव्य काव्य, ठीक है। अब ये कह रहा है कि कोई ऐसी रचना भी है जिसको हम कहानी और उपन्यास की तरह सिर्फ सुन और पढ़ नहीं पा रहे हैं, बल्कि उसका विजुअलाइजेशन भी हो रहा है, उसको हम देख भी रहे हैं साथ साथ में, ठीक है। तो इसी को ये क्या कह रहा है कि श्रवण द्वारा ही नहीं अपितु हम जो है उसको दृष्टि के द्वारा क्या कर सकते हैं, देख भी सकते हैं और अपने दर्शकों के हृदय में रसानुभूति भी वो कराती है, जो भी जो भी कोई रचना रही है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। यस शिवानी, कुछ कहना है? आपकी आवाज नहीं आ रही है? मेरी आवाज ठीक आ रही है सबको? बाकी लोगों को आवाज ठीक है?
Yes sir.
हाँ जी।
सर।
ओके, चलिए, तो ये तो बात होगी। यहाँ पर देखिए कि श्रवण के द्वारा नहीं अपितु दृष्टि के द्वारा भी दर्शकों में क्या है, रसानुभूति होती है। अब रस क्या होता है, इस पर हम आगे विस्तार से बात करेंगे कि रस का मतलब वैसे तो आपका पदार्थ से लिया जाता है, लेकिन नाटक में या फिर काव्य शास्त्र में या साहित्य शास्त्र में हमारे जो चीजें आती है रस में देखिए, उसको हम सिंपली समझते हैं कि काव्य या हमारे नाटक को पढ़ने, देखने, सुनने के बाद जो हमें आनंद की अनुभूति होती है उसे ही रसानुभूति कहा जाता है। ये चीज आपको ध्यान में रख लेनी है। तो उसे ये क्या कह रहे हैं कि दृश्य काव्य कहते हैं। दृश्य काव्य में श्रव्य काव्य से अधिक रमणीयता होती है। तो ये स्वाभाविक सी बात है देखना कि जब भी हम किसी चीज को देखते हैं तो वो ज्यादा अच्छा लगता है। जैसे आ, मतलब आप देखते हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए अगर आप कोई ऐसी चीज रखते हैं देखना कि जिससे उसको इजिली याद हो जाए, अगर उसको सेब के बारे में बताना तो आप उसकी सेब की फोटो जो है वो सामने रखेंगे कि ये क्या है, तो वो ज्यादा चीज रहती है, अच्छा लगता है। तो ठीक है, ऐसे भी रेडियो की अपेक्षा जो हम टीवी को ज्यादा महत्व क्यों देते हैं, क्योंकि हम उसमें देख भी सकते हैं कि क्या हो रहा है, तो उसमें रमणीयता ज्यादा है। तो ये चीज नाटक में रहती है। नाट्य रूपों को दश रूपक तथा उपरूपक की श्रेणी में रखा जाता है, जो मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था कि जो आपके नाटक है देखना, इस दृश्य काव्य के अंतर्गत आता है और इसके दो भेद हैं आगे, एक आपका रूपक और एक आपका उपरूपक। ठीक है, तो जो नाट्य रूप है देखिए ये दश रूपक और उपरूपक की श्रेणी में ही आता है। ठीक है, तो दश रूपक के दस भेद हैं देखना। वैसे ये खाली क्या माना जाता है, इसको रूपक माना जाता है, लेकिन इसके भेद जो कितने हैं वो दस भेद हैं, इसलिए हम इसे दश रूपक कहते हैं। और उन्हीं दस रूपों को हम आगे विस्तार से डिस्कस भी करेंगे कि कौन-कौन से जो है दस रूपक के दस भेद हैं और उनमें से नाटक जो है वो ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, उसको हम आगे वाली अपनी स्लाइड्स में देखेंगे। ठीक है, लेकिन उपरूपक के जो हैं वो कितने भेद हैं, उपरूपक के हैं अट्ठारह भेद। ठीक है, रूपक के दस भेदों में से एक भेद है नाटक। ठीक है, और यही सबसे महत्वपूर्ण और सबसे श्रेष्ठ भेद माना जाता है देखना, इसको आपने यहाँ पर याद रख लेना और इसी के बारे में ही हम आगे विस्तार से देखेंगे भी। ठीक है, ये जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट है। तो इस तरीके से हम नाटक तक पहुंचते हैं देखना कि उपरूपक, रूपक वगैरह जो चीजें हैं ये क्या हैं और उन्हीं का भेद एक आता आपका नाटक। तो ये था इसका सामान्य सी चीजें जो आपको पता होनी चाहिए नाटक को पढ़ने से पहले। अब दूसरी चीज आती है देखिए नाटक में जो महत्वपूर्ण है वो है रूपक के जो दस भेद हैं, इनको हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि कौन-कौन से ऐसे रूपक के भेद हैं। तो इनमें से सबसे पहले जो आता है देखिए नाटक, फिर है प्रकरण, फिर भाण, फिर प्रहसन, फिर व्यायोग है, फिर समवकार है, डिम है, वीथि, अंक और ईहा मृग। ये जो दस भेद माने जाते हैं किसके हैं, रूपक के। कई बार आपको सीधा सा सिंपल सा प्रश्न पूछा जाता है रूपक के कितने भेद हैं, और कई बार आपको ऐसा प्रश्न पूछा जाता है इनमें से रूपक का भेद कौन सा है या कौन सा नहीं है। तो वो चीजें आपको यहाँ पर थोड़ा सा पता होना चाहिए देखना कि कौन कौन चीजें जो है इसमें रहती है।
इन सब भेदों में नाटक सबसे उत्कृष्ट माना जाता है। इसके साथ ही साथ भाण, प्रहसन, व्यायोग, वीथी और अंक, ये जो पाँच है देखना, ये क्या है? ये एकांकी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है देखना ये बात, इसको ध्यान रखिएगा आप कि एकांकी मतलब जिसका एक अंक ही है, एक अंक में जो है, ठीक है, जहाँ पर आपका कोई भी पर्दा वगैरह जो है गिरने की आ, मतलब ऐसी कोई टेंशन नहीं रहती। एक बार ही आप जो है, आपने देखा होगा कि एकांकी में सारे पात्र जो एक बार आ जाएँगे, फिर आते जाते रहेंगे, लेकिन कभी भी स्टेज आपका जो है वो खाली नहीं होगा। तो अगर आपने थिएटर वगैरह कभी कुछ किया होगा खुद भी, तो आपको ये सारी चीजें तभी पता हो सकती है। अदरवाइज इसको आपने सिंपली ये समझना है कि एक बार सारे पात्र अगर स्टेज पे आ जाएँगे तो उसके बाद क्या रहेगा आपका कि इधर उधर जो है वो ज्यादा आपका दृश्य इसमें नहीं होते, मतलब एक ही दृश्य में सारी चीजें हो जाएँगी, तो इसको हम क्या कहते हैं, एकांकी। तो इन दस में से कितने एकांकी होते हैं देखना, पाँच एकांकियाँ हैं। कौन कौन सी हैं? भाण, प्रहसन, व्यायोग, वीथी और अंक। ये चीजें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। आगे हम इसको थोड़ा सा विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखना, नाटक सबसे पहले आता है, देखिए उसके बारे में यहाँ पर चीजें कही गई हैं। अब जो नाटक क्या है देखिए, सबसे प्रसिद्ध है, ये हमने पहले ही देख लिया। वीर व श्रृंगार रस की इसमें प्रधानता रहती है। अब देखिए एक नाटक में क्या चीजें होती हैं कि उसमें वीर रस जो है वो जरूरी है और श्रृंगारिकता भी उसमें होनी चाहिए, तभी वो नाटक जो है वो अपने आप में क्या है, श्रेष्ठ हो सकता है। ठीक है, उसकी कथानक या मतलब उसकी जो स्टोरी है, है ना, वो क्या होनी चाहिए, वो प्रसिद्ध होनी चाहिए। कोई ऐसा बेकार का नाटक जिसको हम बिल्कुल कोई उसका, उसकी स्टोरी ही अच्छी ना हो, तो हम बोलते हैं कि यार उसकी स्टोरी अच्छी नहीं है, ठीक है, तो हमें वो अच्छा नहीं लगता। तो नाटक में क्या होता है, नाटक की जो स्टोरी है वो क्या होती है, वो बिल्कुल प्रसिद्ध होती है, या कोई पौराणिक कथा पर चले, चलेगी वो, या कोई आज के समय में कि अगर कोई लेटेस्ट हम कर रहे हैं तो भी उसका कोई एक ऐसा स्टोरी होना चाहिए कि जो बहुत सारे लोगों को क्या करे, प्रभावित करे। तो नाटक में ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट रहती है देखना, इस बात को आपने ध्यान में रख लेना है। प्रमुख पात्र जो रहता है इसमें देखिए, राजा हो गया, राजर्षि हो गया, दिव्य पुरुष हो गया, यानी कि जो उदात्त गुणों वाले नायक होते हैं। नायकों के बारे में हालाँकि हम आगे पढ़ेंगे जब नाटक के प्रकारों के बारे में या फिर नाटक के जो कथानक है उसके बारे में पढ़ेंगे, नाटक की कुछ वृत्तियाँ रहती हैं, ठीक है, उनके बारे में जब हम देखेंगे वहाँ पर ये सारी चीजें जानेंगे कि नायक के कितने भेद होते हैं और उनमें से सबसे श्रेष्ठ जो नायक है देखिए वो होता है आपका उदात्त नायक, ठीक है, जिसको हम धीरोदात्त भी कहते हैं। तो उदात्त गुणों वाले जो है वो नायक होना चाहिए नाटक का। ये सारी चीजें इसमें रहती हैं। और अंकों की अगर हम संख्या की बात करते हैं, देखिए कि एक नाटक में कितने अंक होने चाहिए, तो यहाँ पर मिनिमम पाँच अंक उसमें होने ही चाहिए। पाँच से दस जो है इनकी संख्या रहती है। लेकिन यहाँ पर आपको यह भी ध्यान रख लेना है कि अगर दस से ज्यादा अंक हो जाते हैं तो उसे हम महानाटक की श्रेणी में रखते हैं। ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है देखना कि नाटक महानाटक का कौन सा माना जाता है जिसमें 10 या इससे ज्यादा अंक रखे गए हों, तो वो क्या है, महानाटक की श्रेणी में आ जाता है। तो ये एक सामान्य सी चीज थी नाटक के बारे में। जैसे लास्ट टाइम भी आपको शायद प्रश्न पूछा गया था देखना कि एक महाकाव्य कैसे बनता है, कि कितने अंक उसमें होने चाहिए, जिस तरीके से सात आठ माने जाते हैं देखना भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार, लेकिन रामचरितमानस जो है उसमें सात ही कांड आते हैं, लेकिन फिर भी हम उसको महाकाव्य की श्रेणी में इसलिए रखते हैं क्योंकि वो जीवन के शुरुआत से लेकर के अंत तक हर एक पहलू को क्या है, दर्शाता है, ठीक है, इसलिए वो महाकाव्य की श्रेणी में आता है। तो ठीक वैसे ही नाटक में भी आपको याद रख लेना है कि पांच से दस तक का जो नाटक है, लेकिन उससे भी ज्यादा अगर अंक आ जाते हैं तो वो महानाटक की श्रेणी में आ जाता है, ठीक है। ये तो हो गया सामान्य सा परिचय। अब आती है दूसरी बात कि नाटक में संधियां, संधियों का मतलब होता है जोड़ना, कि एक चीज दूसरी चीज के साथ कनेक्ट हो रही है या नहीं हो रही है। हालांकि आगे हम नाट्य संधियों के बारे में विस्तार से जानेंगे, एक ये इसका एक अलग ही टॉपिक बनता है देखना, नाट्य संधियों का बनता है, नाट्य वृत्तियों का बनता है, कि हमारे नाटक को पढ़ने के पश्चात जो है हमारी जो सोच है, हम हमारे भाव जो है वो कैसे अभिव्यक्त होते हैं, वो वृत्तियां होती हैं, ठीक है। उनको हम आगे जानेंगे कि प्रत्येक वृत्ति जो है आपकी क्या है, है ना। नाटक में चार पांच या तीन चार वृत्तियां रहती हैं, उनको हम आगे देखेंगे। अभी फिलहाल आपको सिंपली इतना याद रख लेना है कि एक नाटक में जो है वो क्या है आपकी पांच संधियों के साथ साथ इसकी कथा की बनावट जो होती है वो कैसी मानी जाती है, गाय की पूंछ के आगे वाले भाग के समान होनी चाहिए। अब ये जो गाय के पूंछ के आगे वाला भाग है ना, इसको कहते हैं देखना गोपुच्छाग्रवत। इसको आप लिख लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो शब्द है देखना, गोपुच्छाग्रवत, छाग्रवत। इस तरीके से आपको ये याद रख लेना है कि गोपुच्छाग्रवत जो है ये किसका माना जाता है देखना, कि इसकी कथावस्तु का जो जो निर्माण होता है या जो बनावट होती है वो ऐसी रखी जाती है एक नाटक की। अब इससे हम क्या समझते हैं, देखिए आपने गाय की पूंछ तो सब लोगों ने देखी होगी। गाय की पूंछ में क्या होता है देखना, इसमें सिंपली आपको याद रखना है कि पीछे आप देखेंगे जहां से उसकी पूंछ की शुरुआत होती है ना, वहां पर छोटे छोटे बाल रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे उसके बालों की जो जो लंबाई है वो बढ़ती जाती है और बीच में जो है आपको एक पफ जैसा बना हुआ दिखेगा, ठीक है, मतलब ज्यादा एक बालों का गुच्छा दिखेगा हमें, वहां पर उसकी पूंछ जो है थोड़ी सी मोटी लगेगी। फिर धीरे धीरे आप देखेंगे बाल जो है दोबारा जो है वो क्या है, कम होते जाते हैं और एक बाल जो है आपको बहुत लंबा दिख जाता है, ठीक है। तो यही ये बोल रहा है कि नाटक में भी ऐसा रहता है देखना, जो आपका बड़ा नाटक होता है। ये कह रहा है कि पहले छोटी छोटी स्टोरीज चलेंगी, जो छोटे छोटे बाल हैं उनसे मतलब है कि छोटी छोटी स्टोरीज हैं, है ना, कि शुरुआत हो रही है एक नाटक की, फिर धीरे धीरे उसमें बहुत सारी चीजें आ रही हैं और वहां पर हमारा नाटक जो वो फैल रहा है, ठीक है, उसका जो एक शरीर बन रहा है। लेकिन धीरे धीरे फिर एक ही कथा जो है लास्ट में, मतलब उन सब कथाओं को मिला के एक कथा बनेगी, वो क्या है, वो उस लंबे बाल की भांति है जो गाय की पूंछ में रहता है। तो कई बार ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है देखना कि किसमें जो है गाय की पूंछ के अग्र भाग के समान जो है किसकी कथा वस्तु का बनावट होती है या कथा वस्तु का संगठन होता है या इसको संरचना भी हम कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि नाटक की बनावट जो रहती है वो क्या है, गाय की पूंछ के अग्रभाग के समान होनी चाहिए, ऐसा माना जाता है, ठीक है। यही बात हम महाकाव्य में देखते हैं, यही बात हम उपन्यास में भी देखते हैं। देखना अगर हम दूसरी विधाओं की बात करते हैं, अब एक उपन्यास में आप क्या देखते हैं, उसमें एक ही कहानी तो नहीं होती है, बल्कि उसमें कई सारी कहानियां होती हैं, एक मेन जो कहानी होती है वो बीच में चलती रहती है, ठीक है। तो यही बात यहाँ पर आपको इसमें भी ध्यान रख लेनी है। और महाकाव्य में भी यही चीजें हैं, छोटी-छोटी कहानियां आती हैं, है ना। जैसे रामचरितमानस का उदाहरण दीजिए तो वैसे तो उसमें राम का जीवन चरित्र जो है, दूसरी तरफ जो है जो आपका ये रावण है उसका संहार है, लेकिन इसके साथ साथ आप देखेंगे कि उसके संहार करने के लिए कितनी सारी कहानियां हमें और रचनी पड़ती है, है ना। सच को दिखाने के लिए या यूं कहें कि जो बुराई के नाश करने के लिए हमें और भी स्टोरीज उस पर बनानी पड़ती हैं और वो बन जाती हैं, स्वाभाविक सी बात है। तो यही चीजें हैं यहाँ पर आपके गोपुच्छाग्रवत भाग, ठीक है। तो ये था नाटक के बारे में आपको सामान्य सी चीजें जिनको आपको पता रखना है, देखना कि इसकी कथा वस्तु कैसे रहती है, कौन-कौन सी इसकी जो नाटक आ, मतलब कितनी संधियां इसमें रहती हैं। तो नाट्य संधियां यहाँ पर हम आगे बाद में देखेंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि पांचों ही संधियों का इसमें क्या होना चाहिए, समावेश होना चाहिए, तभी हमारी कहानी जो है वो क्या हो सकती है नाटक की, वो अच्छी बनेगी, नहीं तो उसमें क्या रहेगा, उसमें कुछ ना कुछ त्रुटियां हो सकती हैं, ठीक है। तो इन बातों को आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है, ठीक है। तो ये चीजें हैं देखना। दूसरे नंबर पर आता है आपका प्रकरण। अब देखिए हम प्रकरण से क्या समझते हैं देखना। प्रकरण से आपको सिंपली याद रख लेना है कि जो प्रकरण है देखिए इसमें क्या चीज रहती है। वैसे ये नाटक के समान ही है, लेकिन इसकी कथावस्तु जो रहती है वो क्या रहती है, ये आपका मतलब कल्पित कथावस्तु रहती है इसमें, मतलब काल्पनिक जो इसकी स्टोरी हो जाए होती है, जिसको हम उत्पाद्य भी कहते हैं, है ना। उसको हम क्या करते हैं, मतलब उत्पादित करते हैं, स्वयं से ही हमने उसकी रचना कर डाली है मतलब। तो ये चीज आपको याद रख लेना है कि प्रकरण की जो कथावस्तु है वो क्या रहती है आपकी, कल्पित रहती है, कवि कल्पित भी हम इसको कहते हैं। ब्राह्मण, पुरोहित, मंत्री इत्यादि इसके नायक होते हैं। अब ऊपर देखिए, ऊपर जो प्रमुख पात्र कौन थे, या तो राजा होगा या फिर राजा राजऋषि होगा या फिर दिव्य पुरुष होगा, लेकिन इसमें जो है वो कौन रहता है आपका, ब्राह्मण, पुरोहित, मंत्री इत्यादि इसके नायक होते हैं। ये चीज यहां पर आपको ध्यान में रखना है। लेकिन साथ ही साथ यहां पर वैश्या गलत हो गया देखना, इसमें एक मात्रा लगेगी वैश्या, ठीक है। वैश्या जो है वो इसकी नायिका हो सकती है। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रख लेनी है कि इसमें क्या-क्या चीजें रहती हैं। बाकी दूसरी चीजें इसमें भी आपको सिंपली वैसे ही याद रख लेना है कि अंक जो है इसमें भी पांच से दस अंक ही रहते हैं प्रकरण में भी, लेकिन यहाँ पर इसमें अंतर सिंपली इतना हो जाता है कि इसकी जो कथा वस्तु है वो किसी सत्य घटना पर आधारित ना होकर क्या रहेगी आपकी, वो काव्य कल्पित होगी, यानी कि आपकी कथा वस्तु जो है वो क्या हो जाती है, उत्पाद्य हो जाती है, उसको उत्पादित किया जाता है, मतलब स्वयं हम उसकी रचना करते हैं। ठीक है, तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रख लेनी है। ठीक है, बाकी इसमें नाटक के समान ही स्टोरी भी रहेगी, रस भी रहेंगे और दूसरी जो चीजें रहेंगी वो वैसे की वैसी ही रहेंगी, चाहे वो संधियों की बात करें चाहे वो वृत्तियों की बात आप बात करेंगे, वो बिल्कुल ऐसा के ऐसा ही इसमें आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये तो बात होगी। अब दूसरा जो है आपका देखिए प्रकरण। अब तीसरी और महत्वपूर्ण जो चीज आती है वो आता है आपके रूपक के भेदों में भाण। अब आपने भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटकों के बारे में एक प्रश्न जरूर पढ़ा होगा देखना कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कौन सी भाण नामक रचना मतलब उसकी रही है। भाण नामक का मतलब है कि भाण जो प्रकार क्या है, उसके नाटकों में से एक प्रकार आता है भाण। ठीक है, तो यहां पर आपको याद रख लेना है कि भाण क्या होता है। देखिए ये एक एकांकी का रूप है, एक पात्रीय नाटक को भी मतलब इसको एक पात्रीय नाटक भी कहा जाता है और इस यहीं पर इसका आंसर आपको मिल जाता है। जिस पात्र, जिस नाटक को एक ही पात्र जो क्या करता है, मंचित करता है। आपने बहुत बार देखा होगा आपका सोलो एक्ट, जिसको मोनो एक्ट भी कई बार कहते हैं देखना, तो उसमें क्या करता है, एक ही पात्र जो है वो अलग अलग कैरेक्टर अदा करता है। ठीक है, अलग अलग कैरेक्टर्स में दिखता है ना मैं, कभी वो बच्चे का रोल कर रहा है, कभी जो बूढ़े का रोल कर रहा है, कभी कोई और कर रहा है, ठीक है, कभी वो डर वाला कर रहा है, कभी वो खुद डराने वाला रोल कर रहा है। तो इस तरीके से आप देखते हैं कि जो भाण रहता है वो, वो क्या है, वो आपका एक पात्रीय नाटक होता है। और यहाँ से प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है देखना। और भारतेंदु हरिश्चंद्र की कौन सी ऐसी कृति है जो भाण नामक कृति है, तो आपको याद रख लेना है उनकी विषस्य विषमौषधम जो रचना है देखना वो भाण है। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में। ठीक है, तो आगे आप देखिए इसमें बोल रहा है ये वृत्तियों की बात कर रहा है, भारती और कैशिकी वृत्ति। अब नाट्य जो वृत्तियां होती हैं देखिए ये एक और चीज आती है कि अब नाट, नाटक में जो कौन-कौन सी वृत्तियां रहती हैं, तो यहां पर आपको सिंपली याद रख लेना देखिए कि नाट्य वृत्तियों से हम क्या समझते हैं, मतलब ऐसा ये जो चार हमारे क्या हैं, चार हमारे प्रमुख जो क्या रहे आपके वेद रहे हैं, उन वेदों में ही वेदों से संबंधित हमारी वृत्तियां रहती हैं। तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि आपकी नाट्य वृत्तियां ये होती हैं देखना कि नाटक में भाव और अर्थ को जो अभिव्यक्त प्रदान करने वाली जो शैलियां रहती हैं ना, उन्हें ही क्या कहा जाता है, उन्हें ही वृत्तियां कहा जाता है। कि एक नाटक में अभिव्यक्त शैलियों और वृत्तियों को क्या कहा जाता है, ये आपको याद रख लेना है। शैलियों को वृत्तियाँ कहा जाता है, सॉरी सॉरी, ठीक है, ये याद रख लेना। तो ये बोल रहा है कि इसमें कौन सी रीति रहेगी, आपकी भारती और कैशिकी वृत्ति का प्रयोग इसमें रहता है। और भारतीय वृत्ति में क्या होता है, देखिए भारती में आपको सिंपली सा याद रख लेना है कि इसमें वाणी के कौशल का प्रधानता रहती है। वाणी कौशल की प्रधानता से हम क्या समझते हैं, अब देखिए जब एक पात्र करेगा ना नाटक, ठीक है, एक ही पात्र करेगा तो उसमें वाणी में तो क्या होना चाहिए, मॉड्यूलेशन तो होनी चाहिए, उसको अलग अलग अपनी वाणियों में क्या होनी चाहिए, प्रवीणता होनी चाहिए, कुशल होना चाहिए वो, है ना, वाकपटुता भी आप उसको कह सकते हैं, ठीक है। तो ये जो चीज है ये बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। भारतीय वृत्ति जो है वो इसमें ये चीज रहती है, देखना, वाणी कौशल का प्रधानता। और ये जो वृत्ति है ये ऋग्वेद से संबंधित मानी जाती है। आगे हम इसके बारे में भी विस्तार से पढ़ेंगे कि जो आपकी नाटक में कौन सी वृत्ति रहती है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है, यहाँ पर आपकी कौन सी आ जाएगी, कौशिकी सॉरी कैशिकी और भारती वृत्ति का प्रयोग आपका किसमें रहेगा, भाण में रहेगा, ठीक है। कैशिकी वृत्ति में क्या होती है देखना, एक इसको हम मनोहर वृत्ति भी कहते हैं, मन को हरने वाली वृत्ति, मतलब सिंपल सी याद रख लेना है, मनोहर वृत्ति भी कहा जाता है। इसमें हमें श्रृंगार, हास्य के अभिनय वगैरह वगैरह जो है ना, इसका प्रयोग इसमें रहता है देखना, ठीक है। तो ये दो चीजें इसमें जरूरी हो जाती हैं, इनको आप याद रखिएगा, ठीक है। इसको आप सिंपली ये भी कह सकते हैं कि ये आप हमारा जो लालित्य है, मतलब प्रेम और विलास को प्रकट करने वाली वृत्ति कहते हैं इसको देखना, जो आपकी कैशिकी वृत्ति रहती है। नाट्य वृत्तियाँ चार होती हैं, चारों का संबंध चारों वेदों से रहा, तो यहाँ पर सामवेद से जो है वो कैशिकी वृत्ति का संबंध है और भारती जो है वो आपकी ऋग्वेद से संबंधित वृत्ति मानी जाती है। तो इन दो का संबंध भाण से माना जाता है, इस चीज को आपने याद रख लेना है। अब आपकी कुछ आती है संधियाँ। संधियाँ होती हैं, देखिए इसमें कौन कौन सी प्रयोग, मुख संधि और निर्वहन संधि। मुख संधि का मतलब क्या होता है, देखिए मुख संधि से हमको सिंपल सा याद रखिए रखना है कि एक जो हमारी नाटक की कथा वस्तु की जो शुरुआत होती है ना, उसमें शुरुआत से लेकर के अंत तक बीच बीच में जो चीजें आती रहती हैं, मुख का मतलब क्या होता है, बिल्कुल सिंपल सी शुरुआत जहाँ पर जिस चीज की होती है, एक तो उसकी शुरुआत होगी, दूसरा ये बोल रहा है निर्वहन, कि आपने शुरुआत कर लिया, अब उसका निर्वहन भी तो अच्छे तरीके से करना पड़ेगा, मतलब उसको एग्जीक्यूट कैसे करेंगे आप फिर, अकेला अगर व्यक्ति है तो। इस तरीके की दो है। आगे हम मुख्य जो आपकी नाट्य संधियाँ हैं इनके बारे में भी देखेंगे, ये भी आपकी चार पाँच संधियाँ रहती हैं, इनको हम आगे जानेंगे, ठीक है। तो फिलहाल अभी आप सिंपली इतना याद रखिए कि भाण में क्या-क्या चीजें रहती हैं। एक आपको याद रख लेना है कि भाण जो है एक पात्रीय नाटक होता है, एक पात्रीय के साथ साथ ये एकांकी भी है, ठीक है। अब स्वाभाविक सी बात है एक ही अंक उसमें रहेगा क्योंकि पात्र ही एक है, अगर वही चला गया तो फिर तो सारी कहानी खत्म हो गई, ठीक है। तो इसलिए आपको याद रख लेना है कि ये एकांकी है और एक पात्रीय नाटक है। भारतीय और कैशिकी इसमें वृत्ति रहती है एंड साथ ही साथ मुख और प्रतिमुख जो है, सॉरी केवल मुख और निर्वहन, दो संधियाँ जो है वो इसमें रहती हैं, ठीक है। ये बात हो गई, समझ भी आ रहा है या कुछ ज्यादा ही डिटेल या फिर ज्यादा ही नया तो नहीं लग रहा है? बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने बहुत ही पहली बार ये चीजें देखी होंगी, बिल्कुल नया लग रहा है।
Yes sir.
हाँ जी सर नया लग रहा है।
अच्छा, आपने आज तक नहीं पढ़ा होगा। अभी देखना, अभी एलटी टेट में भी यहाँ से दो प्रश्न, एक दो प्रश्न पूछे गए थे, उसमें कथावस्तु से रिलेटेड प्रश्न पूछा था, लेकिन अभी हम कथावस्तु तक पहुँचे नहीं है, अभी हम सिंपली रूपक के भेदों के बारे में ही पहुँच रहे हैं, ठीक है। तो प्रश्न आपको कहीं से भी पूछा जा सकता है। एक चीज आपने देखी होगी, नाटक से कई बार पूछा जाता है, देखना संकलन त्रयी क्या है, ठीक है, जिसको हम थ्री यूनिटीज भी कहते हैं, देखना आपके इंग्लिश में, तो वो है आपकी देखना स्थान, काल और कार्य। इन तीन चीजों को नाटक में क्या माना जाता है, देखना संकलन त्रयी माना जाता है। इनको आप साथ में याद रख सकते हैं अपने हिसाब से, हालाँकि बाद में हम इनको एक बार फिर से देख लेंगे, लेकिन अभी आपको फिलहाल ये याद रख लेना है कि स्थान, काल, कार्य जो है ये तीनों आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, संकलन त्रयी मानते बनाते हैं, और ये नाटक के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। तो इनको ध्यान रखिएगा। चलिए कोई बात नहीं, इसमें हम सिंपली आज रूपक के भेदों के बारे में ही जानेंगे, क्योंकि नहीं तो आपके लिए बहुत ज्यादा बर्डन हो जाएगा फिर दोबारा, है ना। प्रश्न आपको कैसे पूछा जाता है, यहाँ पर आपको सिंपली पहला प्रश्न तो यही रहता है, रूपक के कितने भेद हैं। सामान्य सा प्रश्न ऐसे पूछा जाता है, तो इसके दस भेद हैं और इसी के आधार पर इसे दस रूपक कहा जाता है, ठीक है। इसको भी आपने याद रख लेना है। फिर अगर आपको उपरूपक के भेद पूछे जाएँ तो वो अट्ठारह भेद हैं, इनको ये दो प्रश्न बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। फिर ये एक पात्री नाटक किसे कहते हैं, भाण, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। गोपुच्छाग्रवत जो है वो किसकी बनावट के लिए कहा जाता है, तो याद रख लेना है नाटक की बनावट के लिए ये कहा गया शब्द है गोपुच्छाग्रवत, ठीक है। दूसरी चीज, वैश्या जो है वो किस रूपक का नायिका रहती है, रूपक की नायिका हो सकती है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि प्रकरण, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न आपको छोटे-छोटे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगर बहुत ही ज्यादा डिटेल में पूछा जाए तो फिर आपको ये चीजें याद रख लेनी है कि आपका भारती और कैशिकी नामक क्या है। जैसे इस बार प्रश्न पूछा था ना कि आधिकारिक और प्रासंगिक क्या है, तो वो है कथा वस्तुएँ। ठीक वैसे ही यहाँ पर भारती और कैशिकी क्या है, इसको आपने याद रख लेना, यह है नाट्य की वृत्तियाँ। अब नाट्य वृत्तियाँ क्या होती हैं, नाट्य वृत्तियों से आपको याद रख लेना है कि नाटक में भाव और अर्थ को अभिव्यक्त करने वाली शैलियाँ, ठीक है, कि भाव और अर्थ क्या वो सही बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है, उसको ही हम क्या कहते हैं, नाट्य वृत्तियाँ कहते हैं, ठीक है। नाट्य संधियाँ क्या होती हैं, इनके बारे में भी आपको कई बार जो है वो प्रश्न पूछा जा सकता है। तो नाट्य संधियों से आपको सिंपली याद रख लेना, देखिए कि एक नाटक में आपकी अलग-अलग चीजें रहती हैं, ठीक है। जैसे कथा संगठन, जिसको हम कार्यावस्थाएँ भी कहते हैं, देखना, तो नाट्य संधियों का शाब्दिक अर्थ होता है वैसे तो जोड़ होता है, लेकिन नाटक के अंतर्गत इस शब्द को हम क्या बोलते हैं कि जैसे कुछ स्थल आपके ऐसे होते हैं देखना कि उनके साथ जो आपके दूसरी चीजें रहती हैं आपकी कथा वस्तु की, चाहे वो अर्थ प्रकृतियाँ हो गई, चाहे फिर आपकी वो कार्यावस्थाएँ हो गई, ठीक है, उनका एक दूसरे के साथ जो संयोग होता है ना, उसको ही हम पाँच संधियाँ कहते हैं या पंच संधियाँ कहते हैं। अब आप दोबारा कंफ्यूजन में चले जाएँगे कि अच्छा अब अर्थ प्रकृतियाँ क्या होती हैं या फिर आपके जो कार्यावस्थाएँ क्या होती हैं, ठीक है।
उनको जानने के लिए आपको अभी फिलहाल जरूरत ज्यादा नहीं है, उसको हम आगे बाद में ही देखेंगे। अभी सिंपली इन शब्दों पर फोकस करना है आपने कि आपके क्या-क्या शब्द आ रहे हैं। देखिए वृत्ति शब्द आ रहा है और संधियां शब्द आ रहा है, ठीक है। आगे जब हम विस्तार से नाटक की कथा वस्तु के बारे में जानेंगे, वहां पर हम इनके बारे में अच्छे तरीके से आ, मतलब कोशिश करेंगे इनको जानने की कि ये चीजें क्या-क्या हैं, ठीक है। तो ये बातें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। अभी फिलहाल हमने तीन चीजें देखी। चौथा आता है आपका देखिए प्रहसन। इसके बारे में मैक्सिमम लोग जानते हैं और यहां से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछा जाता है देखना प्रहसन से, ठीक है। प्रहसन क्या होता है आपका? हास्य प्रधान एकांकी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, आपने बहुत बार एग्जाम में देखा होगा और बहुत सारे लोग जो है इसका कंफ्यूजन भी हो जाता है कि ये प्रश्न आखिर आते कहां से हैं, ठीक है। और आज जैसे एक हमने वीडियो अभी अपलोड भी किया है देखना, उसको भी सारे लोग देख लीजिएगा आप, क्योंकि वो आपके काम की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी आपको उसकी, खासकर जो एलटी कमीशन के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आपने टिप्पण प्रारूपण वगैरह से जरूर प्रश्न देखे होंगे कि पूछे जाते हैं और पुराने पेपर में आप देखेंगे उसमें भी मुझे किसी ने कहा था कि सर उसके ऊपर भी वीडियोस बना देना, तो आज मैंने लगभग 15-16 क्वेश्चन उसमें रखे हैं, उससे आपके लगभग 50 प्रश्न बन जाने चाहिए अगर आपने उस वीडियो को सही तरीके से देखा होगा तो, ठीक है। तो उसको जरूर देखिएगा आप सब लोग, वो बहुत काम की वीडियो है एंड उससे आपको कुछ ना कुछ हेल्प जरूर हो जाएगी। जितने भी क्वेश्चन है उनमें उनको एक बार नोट डाउन आप जरूर करके रखें, ठीक है, महत्वपूर्ण है वो। तो वैसे ही यहाँ पर आपका क्या है, प्रहसन है, हास्य प्रधान एकांकी है। देखिए प्रहसन भी आपका किसके अंतर्गत आता है, एकांकी के अंतर्गत आता है और यह भी रूपक के भेदों में से एक भेद जो है वो माना जाता है। इसमें देखिए कौन सी संधियां आती हैं, मुख व निर्वहन संधियां इसमें भी महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। मुख होता है आपका देखिए जहां पर प्रारंभ होता है हमारे नाटक का, ठीक है, और निर्वहन जो होता है जहां पर हमारा जो ना, नाटक रहता है देखना, उसमें जो मेन चीज होती है जो हमें बतानी होती है, तो ये चीजें ये बोल रहे हैं कि प्रहसन में ये दो चीजें रहती हैं। मतलब निर्वहन को हम फलागम अवस्था भी कहते आ, कहते हैं, ठीक है, फलागम अवस्था, और जो आपका आ, एक रहता है उसमें कार्य अर्थ प्रकृति होती है, इन दोनों का मिश्रण रहता है, वो होता है आपका निर्वहन। तो आगे हम इसको देखेंगे अच्छे तरीके से। अभी फिलहाल आपको याद रख लेना है कि इसमें मुख्य और निर्वहन संधियां रहती हैं। इसके तीन भेद होते हैं, आगे देखना कितने, तीन भेद हैं आपके प्रहसन के, शुद्ध, विकृत और संकर। शुद्ध में क्या होता है देखिए, संन्यासी तपस्वी नायक होते हैं। जो संन्यासी लोग होते हैं ना, बिल्कुल जिनका अच्छा व्यवहार वगैरह रहता है, उनसे संबंधित अगर कोई चीजें हैं तो वो क्या है, हमारा प्रहसन कैसा माना जाता है, शुद्ध प्रहसन माना जाता है। दूसरा आता है विकृत। तो विकृत में क्या होते हैं, जैसे नपुंसक हो गया और कामुक हो गया, ऐसे जो लोग हैं इनको क्या माना जाता है, इनको जो है नायक की श्रेणी में रखा जाता है। और जबकि जो संकर होते हैं देखना, उसमें जो नायक होता है वो कैसा माना जाता है, धूर्त, यानी कि दुष्ट किस्म का नायक इसमें रहता है, ठीक है। तो इस तरीके के जो नायक हैं इनको हम प्रहसन कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा जैसे आपका एक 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 आपका, चाहे आप उसको ही ले लीजिए जो आपके पास कौन सा है जिसमें राजा खुद को ही फांसी लगा देता है लास्ट में, अंधेर नगरी चौपट राजा, मूर्ख जिसमें रहता है राजा, है ना। तो इस तरीके से जो बुद्धिहीन धूर्त किस्म के जो लोग रहते हैं वो क्या है, आपके नायक रहते हैं, ठीक है। वो आपको यहाँ पर याद रख लेने हैं कि ये प्रहसन में रहते हैं, ज्यादातर आपको ऐसे ही दिखेंगे इसमें। जैसे आपका प्रहसन है देखना अंधेर नगरी, तो उसमें तो राजा वैसा ही तो है, ठीक है, लेकिन मंत्री वहां पर बड़ा शार्प होता है, ठीक है। तो उसको आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। प्रहसन क्या रहता है आपका, जिसमें हास्यात्मक चीजें रहती हैं, वही आपका प्रहसन है, लेकिन इसमें व्यंग्यात्मकता भी रहती है साथ साथ में कुछ में, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर व्यायोग, पांचवा जो रूपक का भेद है। व्यायोग में क्या क्या चीजें हैं देखिए, इसकी कथावस्तु व नायक जो है वो दोनों ही क्या माने जाते हैं, प्रसिद्ध माने जाते हैं। तो जिस तरीके से हमारा जो नाटक है देखना कि उसकी जो कथा वस्तु है वो क्या होती है, वो प्रसिद्ध रहती है, ठीक है, कि उसकी जो स्टोरी होनी चाहिए वो प्रसिद्ध होनी चाहिए, ऐसी वैसी स्टोरी नहीं होनी चाहिए। तो ठीक ऐसे ही यहाँ पर भी ये रहता है। इसमें भी राजऋषि और दिव्य पुरुष जो है वो नायक होते हैं, लेकिन इसमें स्त्री पात्र जो है वो कम रहते हैं पुरुष पात्रों की अपेक्षा। यहां पर आपको ये चीज ध्यान में रख लेनी है कि जो आपका कौन सा रूपक का ऐसा भेद है जिसमें राजर्षि दिव्य पुरुष नायक तो होते हैं, लेकिन दिव्य जो आपका स्त्रियां हैं वो क्या है, स्त्री पात्र इसमें कम रहते हैं। और ये भी एकांकी का ही एक रूप रहता है देखना, इसमें युद्ध तो होता है लेकिन स्त्री के लिए वो नहीं होता। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है, इंपॉर्टेंट चीज यही बनाती है देखना इसे व्यायोग को, कि जिसमें आपका युद्ध को तो दिखाया जाता है लेकिन वो युद्ध किसी स्त्री के लिए नहीं बल्कि किसके लिए होगा, अपने दूसरी चीजों के लिए होगा, ठीक है। श्रृंगार व शांत रस का इसमें क्या रहेगा, प्रयोग किया जाता है, ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। अब रस कौन कौन से हैं, श्रृंगार और शांत रस का इसमें जो इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन साथ ही साथ अगर हम संधियों की बात करें, देखिए इसमें विमर्श और गर्भ जैसी संधियां होती हैं, कैशिकी वृत्ति इसमें रहती है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा याद रखने की जरूरत इतनी ज्यादा डिटेल में नहीं है क्योंकि व्यायोग जो है इतना ज्यादा जरूरी नहीं है। हमारे काम का जो है वो भाण है, नाटक है, प्रहसन है, ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है देखना। यहां से आपको ज्यादा से ज्यादा प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। और दूसरी चीज आपको याद रख लेना है कि इनमें से कौन से आपके एकांकी हैं और कौन से आपके जो है वो दूसरे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है यहाँ पर समवकार। समवकार से हम क्या समझते हैं, देखिए इसका कथानक देवता व असुरों से संबंधित होता है, ठीक है। अब ये क्या कह रहे हैं कि इसमें जो कथा वस्तु रहती है ना वो किससे संबंधित है, देवताओं से भी संबंधित होती है और राक्षसों से संबंधित भी रहती है, ठीक है।
और ये प्रसिद्ध माने जाते हैं, ऐसी कोई इसकी भी स्टोरी नहीं होगी देखना, इसकी कथा वस्तु भी प्रसिद्ध ही रहेगी। नायक जो है इसमें ये क्या बोल रहा है, बारह और वे उदात और दिव्य जो गुणों वाले पुरुष होने चाहिए, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर याद रख ले, रखनी है कि इसमें नायक क्या है, बारह और उदात गुणों वाला होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। वीर रस की इसमें प्रधानता होती है और सभी वृत्तियां, जितनी भी नाट्य वृत्तियां हैं देखना, चाहे वो कैशिकी हो, चाहे वो भारती हो या फिर आपकी कुछ और वृत्ति हो, वो सारी की सारी इसमें क्या रहती हैं, वो इसमें रहेंगी, ठीक है। इनको आपने यहाँ पर याद रख लेना है और इसमें तीन अंक होते हैं, ये भी महत्वपूर्ण है देखना आपका कि कौन सा रूपक का ऐसा भेद है जिसमें तीन अंक रहते हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि इसमें जो आपका समवकार हो जाता है जिसमें तीन अंक रहते हैं और इसकी कथा वस्तु जो है वो देवताओं और असुरों से संबंधित रहती है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर याद रखने हैं। तो ये तो हो गए छह भेद, इसके अलावा तीन और भेद बचते हैं आपके, वो हैं यहाँ पर देखिए डिम, ठीक है। इसकी कथा वस्तु प्रख्यात, चार इसमें अंक होते हैं, भूत प्रेत और नायक। ये इसके क्या रहेंगे, भूत और प्रेत इत्यादि को इसमें क्या माना जाता है, नायक माना जाता है, ठीक है। इसमें प्रधान जो रस है वो रौद्र रस को माना जाता है। तो स्वाभाविक सी बात है, जिसमें भूत प्रेतों की बात होगी तो उसमें यही चीजें रहेंगी, तो इसको भी याद रखने की जरूरत आपको ज्यादा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है वीथी। विथा वीथी की जो कथा वस्तु है ये ठीक प्रकरण की भांति है देखना, जिस तरीके से प्रकरण की कथा वस्तु जो है वो काल्पनिक रहती है, ठीक वैसे ही इसकी कथा वस्तु भी क्या है वो काल्पनिक होती है। लेकिन यह क्या है, ये एकांकी है और प्रकरण जो है वो एकांकी नहीं है, ठीक है। इसका नायक जो है वो मध्यम कोटि का होता है। अब जो पात्र हैं देखिए इसमें या तो एक पात्र होगा या फिर दो पात्र होगा। एक पात्र हो जाएगा तो वो भाण में चला जाएगा, लेकिन इसमें दो पात्र आपको याद रख लेने हैं कि एक या दो ही पात्र इसमें रहते हैं। श्रृंगार रस की इसमें प्रधानता होती है, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, तो यही चीजें हैं जो आपको यहाँ पर याद रख लेना है। हो सकता है कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाए देखना कि जो आपका वीथी है, है ना, कि इसमें कितने पात्र रहते हैं, तो आपको सिंपल याद रख लेना है एक या दो पात्र ही इसमें रहते हैं और कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा नहीं है। फिर आता है नौवें नंबर पर अंक। अंक से आपको याद रख लेना है कि इसमें क्या चीज रहेगी देखना, कथा वस्तु प्रख्यात व कविकल्पित, ठीक है, कल्पना तो उसकी रहेगी रहेगी, लेकिन वो अपने आप में विख्यात भी रहेगी। करुण, जो करुण रस की प्रधानता इसमें रहती है और ये भी एकांकी है, इसमें स्त्री विलाप जो हमें सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, यही चीज इसे सबसे इंपॉर्टेंट बनाती है देखना, जो आपका अंक नामक रूपक का भेद है। तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि ऐसा कौन सा रूपक का भेद है जिसमें स्त्रियों का विलाप जो है वो ज्यादा रहता है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है कि अंक नामक रूपक के भेद में जो है ये चीजें रहती हैं और इसमें भारतीय वृत्ति का प्रयोग जो है वो ज्यादा होता है अंक में, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। लास्ट में आता है आपका ईहा मृग। ईहा मृग जो है इसकी कथा वस्तु जो है मिश्रित होती है, कल्पित भी रहती है और दूसरी आपकी जो है वो आ, मतलब जिसको हम कह सकते हैं कि प्रख्यात भी रहेगी, तो दोनों ही चीजें वो मानी जाएगी। चार अंक होते हैं इसमें भी। नायक जो है इसका धीरोधत होता है, मतलब दुष्ट जिसको हम कहते हैं, धीरोधत नायक होगा। युद्ध की संभावना पर भी युद्ध नहीं होता इसमें देखना। देखिए ये तो कह रहे हैं कि संभावना तो पूरी की पूरी हो जाती है कि, कि युद्ध हो सकता है, लेकिन युद्ध किसी भी प्रकार इसमें टल जाता है। तो ये है आपके दस के दस भेद जो आपको यहाँ पर याद रख लेने हैं। और माना यह जाता है कि ये रूपक के जो ये भेद बताए गए हैं देखना, ये भरत मुनि के नाट्यशास्त्र और दश रूपक शीर्षक से एक रचना लिखी है देखना धनंजय ने, धनंजय की दश रूपक, और जो आपका विश्वनाथ रहे देखना उनकी रचना का नाम है साहित्य दर्पण। उसी आधार पर ये रूपक के दस भेद बताए गए हैं। एक बार फिर से देख लीजिए इनको चाहें कि किसके ग्रंथों के आधार पर जो है ये भेद किए गए हैं, नाट्यशास्त्र, दशरूपक और साहित्य दर्पण। ये भारतीय काव्यशास्त्र में हम इनके बारे में पढ़ेंगे आगे विस्तार से, वहां पर और अच्छे तरीके से फिर आपको ये चीजें क्लियर हो जाएंगी कि ये ग्रंथ जो है वो किस किस के रहे हैं। भरत मुनि का नाट्यशास्त्र वो सबको आ जाता है। दश रूपक जो है धनंजय की रचना रही है देखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है नाटक के संदर्भ में। धनंजय का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि धनंजय ने एक कथन भी कहा था नाटक के बारे में। उन्होंने कहा है देखना कि आपका जो नाटक है वो क्या है, वो अवस्था का अनुकरण है, कि हमारे सामने कोई भी सिचुएशन है, हम अगर उसको क्या कर रहे हैं, उसका अनुकरण कर रहे हैं और उस पर अभिनय कर रहे हैं, तो वही हमारा क्या है, नाटक है। तो इसलिए धनंजय जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और साहित्य दर्पण विश्वनाथ की रचना है, ये भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनको आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। नाटक में जो आपका, वैसे तो हम नाटक ही बोलते हैं इनको, लेकिन सही मायने में ये दृश्य काव्य के भेदों में से रूपक के भेद रहते हैं और इनमें नाटक जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आज के बाद हम ये नहीं बोलेंगे कि नाटक में जो है आपका प्रहसन क्या है, ठीक है, वो आपका रूपक का एक भेद है, नाटक अपने आप में रूपक का भेद है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये याद रखना है। ओके, तो ये थे हमारे दस भेद और इन सब भेदों में नाटक ही सबसे श्रेष्ठ भेद माना जाता है। तो ये था आपका जो इंपॉर्टेंट चीज है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ओके, यहां तक ठीक ठाक है सब कुछ?
Yes sir.
Okay, चलिए अच्छी बात है। तो अभी इसके बाद देखिए, अभी हमारे पास थोड़ा सा टाइम है, यहाँ पर सामान्य सा परिचय देख लेते हैं अब नाटक के ही बारे में, क्योंकि हमारा जो मेन काम है वो रहेगा नाटक पर ही, ठीक है। नाटक की गिनती काव्यों में है। काव्य दो प्रकार के हैं, श्रव्य काव्य, दृश्य काव्य, ये हमने पहले ही देख लिया। काव्य नाटकों, काव्य भेदों में नाटक जितना रमणीय है उतना ही प्राचीन और महत्वपूर्ण भी है। यूनान और भारत दोनों में ही प्राचीन सभ्यता के देशों में दृश्य काव्य का विकास बहुत प्राचीन काल में ही हो गया था। भरत मुनि ने दूसरी शती के आसपास ही नाटक को नाट्यवेद या पंचम वेद कहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न, बहुत बार पूछा गया, देखना कि नाटक को पंचम वेद की संज्ञा किसने दी है। तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि ये भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में ही कहा था। और जितने भी भरत मुनि के नाट काव्य से संबंधित सिद्धांत देखना, वो काव्य से संबंधित नहीं है बल्कि वो नाटक से संबंधित रहे, क्योंकि ये नाटक को ही काव्य के तौर पर तक देखते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर याद रख लेना है देखना कि भरत मुनि ने ही क्या रखा, नाटक को पंचम वेद की संज्ञा दी। और साथ ही साथ भरत मुनि के निर्देशन में ही ये माना जाता है कि सबसे पहले, निर्देशन में नहीं बल्कि इनकी देखरेख में सबसे पहले नाटक खेला गया था, ठीक है। और वो कौन सा नाटक था इसको आपको आ, मतलब कल के लिए देख के लाना है, ठीक है, कि कौन सा नाटक जो है वो इनके निर्देशन में सबसे पहले हुआ था, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा देखते हैं, यहाँ पर नाटक के बारे में अलग अलग विद्वानों के जो अलग अलग मत रहे हैं उनको एक बार देखिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है देखना। यहाँ से प्रश्न जो है वो बहुत बार पूछे गए हैं, ठीक है। ये जो एक दो आने वाली स्लाइड्स हैं आपके लिए, ये बहुत ही ज्यादा उपयोगी है देखना, यहाँ से आपको जरूर जरूर जो है इसकी जरूरत मतलब महसूस होगी आने वाले पेपर में। आपने देखा होगा जरूर नाटक से संबंधित प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ये बोल रहा है कि दृश्य काव्य का संस्कृत में नाम रूपक और पाश्चात्य साहित्य में ड्रामा है। तो ये तो मैंने शुरुआत में ही आपको बता दिया था, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। फिर यहाँ पर भारतीय और पाश्चात्य जो चिंतक है ना, उन्होंने मिलकर एक ही बात कही, नाटक क्या है, जीवन की अनुकृति है, दैट्स इट. बहुत ही महत्वपूर्ण है ये लाइन देखना। ये सर्वमान्य मत अनुसार नाटक की अगर एक परिभाषा हम देना चाहें तो इसको आपने याद रख लेना है कि सही मायने में नाटक क्या है, जीवन की अनुकृति है, है ना। चाहे कुछ भी घटना घटे उसको आप देखेंगे, उसी को हम क्या करते हैं बाद में रूपांतरित करके या उसको हम अभिनीत करते हैं, उसके ऊपर एक्ट करते हैं और वो नाटक बन जाता है, ठीक है। फिर आता है धनंजय, जिन्होंने दश रूपक लिखी थी, देखना इनकी रचना का नाम है दश रूपक। इनके अनुसार जो है अवस्था के अनुकरण को ही नाटक कहते हैं। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, इस लाइन को आप नोट डाउन कर लीजिए, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण लाइन है, देखना ध्यान रखने वाली बात है ये, ठीक है।
दूसरे नंबर पर आता है आपका एरिस्टोटल यानी कि अरस्तु। देखिए ये बहुत ज्यादा कठिन नहीं है, इसका आप हिंदी रूपांतरण भी कर सकते हैं। ट्रेजेडी इज, देखिए इसने इसको क्या बोला, ट्रेजेडी, ठीक है, ट्रेजेडी का मतलब क्या है, त्रासदी इसने इसको कहा है। और इससे कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है देखना कि इसने ट्रेजेडी के कितने अंग बताए हैं, तो यहाँ पर आपको याद रखना है छह। और ये आपको पांड्यन पांडे वाली बुक में बिल्कुल अच्छे तरीके से दिए हैं देखना कि कौन कौन से छह अंग जो हैं वो इसके इसने माने हैं, ठीक है। कई बार उनको पूछा जाता है देखना, तो वो चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी पड़ेगी, ठीक है। इसने इसको ट्रेजेडी बोला नाटक को, पहली चीज तो ये याद रख लेनी है। फिर इसके कितने अंक किए, छह अंक किए, लेकिन वो आपके बाद के बातें हैं, जब हम अरिस्टोटल के बारे में भारतीय काव्यशास्त्र के बाद पाश्चात्य काव्यशास्त्र में पढ़ेंगे वहां पर जानेंगे। तो उससे पहले आपको यहाँ पर इनकी नाटक के बारे में ये परिभाषा आपको याद रख लेनी है, जहां पर ये क्या कहते हैं, tragedy is primarily imitation of action. Imitate है भाई, इमिटेशन मतलब एक तरीके से अनुकरण ही है, ठीक है, नकल करना ही है एक्शन की, ठीक है। तो सिंपल सी बात ये कह रहे हैं कि यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं इसको कि ये इमिटेशन है भाई जो आपका नाटक है, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है देखिए यहाँ पर सिसरो। सिसरो भी एक पाश्चात्य चिंतक रहे, इनके बारे में भी हम आगे विस्तार से देखेंगे जब हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र करेंगे, लेकिन अभी इनकी जो एक पंक्ति है यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है। इसने बोला कि drama is a copy of life. तो सिंपल सी बात है, इसने बोला कि ये लाइफ का क्या है, कॉपी करना है उसको, सिंपली। ऊपर इमिटेशन शब्द था, इसने कॉपी ऑफ लाइफ बोल दिया। और मिरर ऑफ कस्टम, कि हमारे जो भी कस्टम है, है ना, रिवाज है, उनका ये आईना है, प्रतिबिंब आप इसको बोल सकते हैं, रिफ्लेक्शन होता है वैसे प्रतिबिंब। यहाँ पर लिखा है देखिए, और रिफ्लेक्शन ऑफ ट्रुथ, कि सत्य का प्रतिबिंब है ये, ठीक है। तो इसको आपको कट कट करके भी पूछा जा सकता है कि नाटक को रिफ्लेक्शन ऑफ ट्रुथ किसने कहा, ठीक है, कि सत्य का प्रतिबिंब किसने कहा, तो सिसरो ने ही कहा है, ठीक है। या फिर मिरर ऑफ कस्टम, इनका आईना किसने कहा, रीति रिवाजों का, तो याद रख लेना है कि ये भी सिसरो ने ही कहा। एंड कॉपी ऑफ लाइफ, ये भी इसने ही कहा है कि ये जीवन की अनुकृति है। तो सिंपल सी बातें हैं, ये आपको याद रख लेनी है। सिसरो से संबंधित तीन मत हैं, इन तीनों को एक करके भी पूछा जा सकता है और अलग-अलग करके भी आपको पूछा जा सकता है। खासकर नाटक के बारे में जो भी आपके पाश्चात्य चिंतक है ना, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है देखना, ये आपको पुराने पेपर में पूछे गए हैं, ठीक है, इनको याद रखना है खासकर पाश्चात्य चिंतकों को। लास्ट में आते हैं विक्टर ह्यूगो। इनके अनुसार क्या है देखिए, drama is a mirror in which nature is reflected. इन्होंने बोला कि ड्रामा क्या है, एक ऐसा आईना है जिसमें क्या है आपका कौन सी चीजें रिफ्लेक्ट करती है, नेचर रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है, मतलब जो आपका प्रकृति है, मतलब जो भी चीजें हम कर रहे हैं वही नाटक में मतलब रिफ्लेक्ट होती हैं। तभी तो ऊपर ही कहा गया है कि नाटक जो है वो क्या है, मेनली जीवन की अनुकृति है। तो पहली तो ये वाली स्लाइड आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, इसको आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा। यहां से प्रश्न आपको बन सकता है कि किस किस चिंतक ने क्या क्या चीजें जो है वो नाटक के बारे में कही हैं। अब बात आती है दूसरे नंबर पर, यहां पर देखिए जो भारतीय दृष्टिकोण रहा या फिर आपके अन्य जो नाटककार या अन्य जो रचनाकार रहे, उन्होंने क्या क्या चीजें जो है वो नाटक की उत्पत्ति के बारे में कही हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखते हैं देखिए भरत मुनि सबसे पहले, इन्होंने क्या बोला कि देवताओं के द्वारा प्रार्थना करने पर ब्रह्मा जी ने ऋग्वेद से क्या लिया, पाठ लिया, सामवेद से संगीत लिया, यजुर्वेद से अभिनय लिया और अथर्ववेद से कौन सी चीज ली, रस लेकर जो है नाटक नामक पंचम वेद की स्थापना की है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन। यहाँ से ये वाले प्रश्न आपको जरूर बन सकते हैं देखना कि भरत मुनि ने कहां से कौन सी, भरत मुनि ने नहीं सॉरी ब्रह्मा ने, है ना, कि ये क्या हो रहा है कि ब्रह्मा के ये किससे हुआ, देवताओं की प्रार्थना करने पर ब्रह्मा ने क्या किया, चारों वेदों से चार चीजें ली, ठीक है, और उसके अनुसार इसने क्या किया, एक नया वेद बना दिया जिसका नाम दिया नाट्य वेद या पंचम वेद जिसको कहा गया, ठीक है। अब यहाँ से कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है देखना कि ब्रह्मा ने नाटक के निर्माण के लिए किस, कहां से या किस वेद से कौन सी चीज जो है वो ग्रहित की, ठीक है। तो याद रख लेना है आपको, ऋग्वेद से पाठ आया, सामवेद से गान आया, यजुर्वेद से अभिनय और अथर्ववेद से जो है रस को लिया गया और इस प्रकार नाटक नामक पंचम वेद की स्थापना हुई है, ठीक है। इसको आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है देखना जो भरत मुनि के अनुसार मानी जाती है। तो भरत मुनि का मानना यह है कि ब्रह्मा ने क्या किया, नाटक का आ, मतलब उत्पत्ति हुई ब्रह्मा के द्वारा, ठीक है, कि देवताओं के मनोरंजन के लिए कोई ऐसी चीज बननी चाहिए थी भाई कि उनका आनंद हो सके, उनका मनोरंजन हो सके। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। दूसरे नंबर पर आते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। ये वाली पूछी गई थी पिछले वाले पेपर में देखना किसी एग्जाम में एचपी के। तो भारतेंदु के अनुसार नाटक क्या है, नट लोगों की कला का नाम है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन भी, इसको याद रखिएगा। ये इसने क्या बोला कि ये कला है वही जो हमारे एक्टर्स हैं उनकी कला का नाम ही नाटक है। तो इसने इसको थोड़ा सा अलग करके रखा कि जितने भी हमारे नट लोग हैं, नट होता है आपके जो जो कैरेक्टर्स होते हैं, मतलब जो आपके पात्र होते हैं, उनकी कला है वो नाटक, ठीक है। बाबू गुलाब राय क्या कहते हैं देखना, इनके अनुसार नाटक में जीवन की अनुकृति को शब्दगत संकेतों में संकुचित करके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये शब्द देखना, संकुचित करके उनको सजीव पात्रों द्वारा एक चलते फिरते सप्राण रूप में अंकित किया जाता है। अब देखिए संकुचित करने का मतलब यहाँ पर क्या है। मान लीजिए हमारे पास एक स्टोरी है, हमारे पास जैसे राम का जीवन चरित है, तो हम तीन घंटे में उसको कैसे दिखा सकते, मतलब नहीं दिखा पाते ना पूरे के पूरे जीवन को, अगर हम एक एक चीज बताने लगेंगे। लेकिन यही ये बोल रहा है कि नाटक चाहे हमारा कोई साहित्य रहा हो, हम उसको क्या कर देते हैं, इस तरीके से उसको करते हैं कि उसमें हमें पता लग जाता है कि ये चीज हुई होगी। तो यही है संकुचित करना किसी चीज को, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना है। वैसे तो किसी के पूरे के पूरे जीवन को या पूरी की पूरी मूवी आपने देखा होगा तीन घंटे में चली जाती है, तो ऐसा क्या रहता है, ये होता है आपका संकेतों में, शब्दगत संकेतों से संकुचित करके जो है उसके सजीव जो पात्र होते हैं, जो एक्टिव पात्र, मतलब जो आपके मतलब जिंदा पात्र हैं, वही तो अभिनय करते हैं ना, उनको ये क्या कह रहा है कि उसके द्वारा जो है वो क्या किया जाता है, चित्रित किया जाता है या अभिनीत किया जाता है। तो बाबू गुलाब राय की भी ये परिभाषा जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है, इसको भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक काम आपको अब और खुद से करना है, देखिए वो क्या है, वो ये रहेगा कि जितने भी आपको नाटक के संदर्भ में और कोई इसकी परिभाषाएं मिलती हैं तो नेट में सर्च करके देखेंगे तो आपको बहुत सारी परिभाषाएं जो है वो इसकी मिल जाएंगी, ठीक है, उसको वहां से देख लेना। अब इंपॉर्टेंट आती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है देखना आज की क्लास में से। यहां से आप देखेंगे ये वाला भी प्रश्न पूछा गया है, मृत वीरों की पूजा से भी प्रश्न जो है वो पूछा गया है। तो पिशेल जो अपभ्रंश के पाणिनि रहे, जिनके बारे में हमने बिल्कुल शुरुआती लेक्चर्स में पढ़ लिया था देखना, इन इन्होंने क्या कहा, इन्होंने बोला कि नाटक जो है वो कठपुतलियों के खेल और नाच से जो है नाट्य साहित्य की उत्पत्ति हुई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन देखना। इसने बोला कि जो कठपुतलियों का खेल होता था ना पहले, उससे ही क्या हुआ, उससे ही नाटक की जो है उत्पत्ति हुई है, जो नाच है, ठीक है, नृत्य है, उससे क्या रहा आपका नाटक की उत्पत्ति हुई। तो पिशेल के अनुसार ये पंक्ति बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है रिजले, ठीक है, ये भी पाश्चात्य चिंतक रहे। इनके अनुसार क्या है, कई जगह इसका नाम रिजवे लिखा है देखना, रिजवे, तो ये दोनों ही नाम इसके ही रहेंगे। तो रिजवे के अनुसार क्या है देखिए, इसने बोला कि जो नाटक का उदय हुआ वो मृत वीरों की पूजा से हुआ है। आगे इसने क्या बोला देखिए, इसको और ज्यादा अच्छे से डिफाइन किया कि मृत वीरों की पूजा से हम क्या समझते हैं। इसने बोला कि प्रारंभिक काल में मृत आत्माओं की प्रसन्नता के लिए क्या किया जाता था, नाटक, गीत इत्यादि का आयोजन किया जाता था और इसी तरीके से नाटक की क्या हुई, शुरुआत हुई, ठीक है। तो ये बात यहां पर आपको ध्यान रख लेनी है कि रिजले जो है वो नाटक की उत्पत्ति के संदर्भ में क्या मानते हैं कि मृत वीरों की पूजा से जो क्या हुआ, नाटक का उदय हुआ है। बहुत ही महत्वपूर्ण है देखना। और लास्ट और इंपॉर्टेंट परिभाषा है प्रोफेसर हिलेब्रा और कोने ने, इन दोनों ने मिलकर क्या कहा कि भारतीय जो नाटक हैं उनका उदय किससे हुआ, जो लोकप्रिय स्वांग हैं उनसे ही इसका उदय हुआ है, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट जो आपके लिए लाइन है देखना, इसको भी आपको याद रखना पड़ेगा। यहां पर भारतीय पाश्चात्य चिंतकों के जितने भी मत रहे देखना, वो सारे के सारे इन तीन स्लाइड्स में हमने रखे हैं। इन तीनों को आप एक बार जरूर देखिए, इनको थोड़ा सा एनालाइज कीजिए और इसके आधार पर आपको बताना है कि नाटक क्या है। यहां से आपको जो है जरूर प्रश्न पूछा जाता है और ये बिल्कुल नया टॉपिक आपके लिए हो सकता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप जो एलटी कमीशन वाले हैं तो डेफिनेटली आपको ये प्रश्न याद आगे होंगे कि ये कहां कहां कब कब जो है पूछे गए थे, ठीक है। आप देखेंगे प्रहसन से प्रश्न पूछा जाता है, आप भाण से प्रश्न देखेंगे, आप जो एकांकी से प्रश्न देखेंगे, है ना, आप जो है जो पाश्चात्य और भारतीय जो चिंतक रहे हैं इन्होंने नाटकों के बारे में क्या कहा है, ये प्रश्न आपको पुराने पेपर में पूछे गए हैं, ठीक है। तो इनको यहां से ही आपने ध्यान में रख लेना है। तो आज के लिए हम फिलहाल इतना ही करेंगे, बाकी कल हम जानेंगे कि नाटक में जो नाटक के तत्व रहते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। यहां तक ठीक।
यहाँ तक ओके है सब कुछ?
Yes sir.
Yes sir. ठीक है। Yes sir.
ओके, चलिए अभी फिलहाल इतना करते हैं, बाकी एक बार फिर से आप इसको देखिए, अगर आपको मतलब कहीं और से और भी परिभाषाएं मिलती हैं तो उनको भी आपने जरूर देखना है, ठीक है, क्योंकि प्रश्न कहीं से भी पूछा जा सकता है, यहाँ से देखना, और ये बहुत ही मतलब बिल्कुल कंपलसरी है, यहाँ से आता ही आता है प्रश्न हर बारी पेपर में आपने देखा होगा, खासकर एलटी कमीशन में, ठीक है। पीजीटी वालों के लिए हो सकता है उतना ज्यादा जरूरी ना हो, लेकिन फिर भी आपको पीजीटी वालों को जो पहले वाला पोर्शन है ना, रूपक वाला, वो ज्यादा अच्छे से याद रखना है, ठीक है। ओके, चलिए तो फिलहाल आज के लिए इतना ही काफी है, बाकी कल देखेंगे हम नाटक के तत्वों के बारे में। तो ये भारतीय दृष्टिकोण से चार हैं, पाश्चात्य दृष्टिकोण से छह तत्व इसके माने जाते हैं, वो कौन-कौन से हैं उनको देखेंगे हम अगले भाग में, ठीक है। अगर किसी ने कुछ कहना है तो फिर आप कह सकते हैं, नहीं तो फिर मिलेंगे हम अगली क्लास में।